किसान भाइयों नमस्कार। बात करते हैं आज सातनपुर Farrukhabad मंडी के आलू के ताज़ा भाव के बारे में। किसान साथियों, जैसे कि आज आपको पता है दिनांक 12 मार्च 2021 हो चुका है, तो 12 मार्च 2021 को सातनपुर Farrukhabad मंडी में कैसा माहौल देखने को मिला है आलू को लेकर। तो किसान भाइयों, जैसे कि आज आपको पता है, मैं आपको बताऊंगा ख्याति, कंचन कुफरी, सैंतीस सत्तानवे, हाईलैंड जैसे जिनसों के बारे में। तो किसान साथियों, सातनपुर Farrukhabad मंडी में इन सभी जिनसों में कैसा माहौल देखने को मिला है, कितनी तेज़ी कितनी नरमी देखने को मिली है, क्योंकि आज 12 मार्च 2021 हो चुका है। तो चलिए किसान साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं और आपसे अनुरोध है हमारा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर पहुंच जाएगा। तो चलिए किसान साथियों, अब मैं आपको इस वीडियो में सारी जानकारी और सारी अपडेट के साथ बताऊंगा कि सातनपुर Farrukhabad मंडी में आज कैसा माहौल देखने को मिला है। वहीं पर किसान साथियों, अगर आमदनी की बात करें तो आमदनी किसान साथियों 140 से लेकर 160 मोटर से भी ज़्यादा की जो आमदनी है वो लगभग देखने को मिली है सातनपुर Farrukhabad मंडी में। वहीं पर किसान साथियों, अगर आज बात करें सैंतीस सत्तानवे आलू की, तो यहाँ पर जो सैंतीस सत्तानवे आलू है किसान साथियों वो छः सौ इकसठ रुपये से लेकर सात सौ इक्कीस रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। अगर नॉर्मल आलू की बात करें किसान साथियों तो चार सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। अगर कंचन कुफरी आलू की बात करें किसान साथियों, सातनपुर Farrukhabad मंडी में सात सौ ग्यारह रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से बिका हुआ है। अगर ख्याति आलू की बात करें किसान साथियों तो छः सौ रुपये से लेकर छः सौ इक्यावन रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। अब किसान साथियों बात करते हैं हाईलैंड आलू की। हाईलैंड में अगर मीडियम आलू की बात करें तो सात सौ रुपये से लेकर सात सौ इक्यासी रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। और हाईलैंड में सुपर आलू की बात करें किसान साथियों तो सात सौ इक्यासी रुपये से लेकर आठ सौ पचास रुपये प्रति एक क्विंटल के हिसाब से जो आलू है वो किसान साथियों देखने को मिला है।